Friends, welcome back to my channel. मेरी वीडियो अगर पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आज हम बना रहे हैं मेथी मसाला कचौड़ी। चलिए पहले मसाला बना करके रेडी करते हैं। मसाला में हमने लिया है एक चम्मच, बड़ा चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा और एक सूखी लाल मिर्च को हमने तोड़ करके इसे पहले ड्राई रोस्ट कर लेंगे। देखिए हमारा मसाला ड्राई रोस्ट हो चुका है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और एक चम-, बड़ा चम्मच मेथी को हमने भी ड्राई रोस्ट करना है। मेथी हमने अपने घर में बनाई, ये कसूरी मेथी है। इसे इस तरह से ड्राई रोस्ट कर लेंगे और इसे भी एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेते हैं। अब हम कचौड़ी का डो बना करके रेडी करेंगे। इसके लिए हमने एक मिक्सिंग बाउल लिया, उसमें एक बड़ा कटोरी आटा, आधा कटोरी मैदा और आधा कटोरी सूजी। इसके बाद हम लेंगे एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार लें और एक चम्मच चीनी। चीनी डालने से कचौड़ी खास्ता बनता है। अगर आप ना खाते हो तो इसे अवॉइड कर सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है। और अजवाइन को हमने एक चम्मच अजवाइन को क्रश करके हाथों से इसमें डाल दिया है। इस तरह से थोड़ा सा जगह बना लेते हैं और इसमें हम डालेंगे चार छोटा चम्मच घी। घी को हमने हल्का गुनगुना गरम कर लिया है। गुनगुना घी डालने से कचौड़ी अच्छा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा खास्ता बनता है। इस तरह से हम सभी इंग्रेडिएंट्स को हाथ से पहले इस तरह से सूखा ही मिला लेंगे और मुट्ठी बना करके देखेंगे। ये हल्का सा मुट्ठी बनना चाहिए, ज़्यादा नहीं। इस तरह से देखिए बन गया है हमारा आटा, परफेक्ट मिल गया है। अब इसमें पानी डाल करके इसका एक सॉफ्ट सा डो बना करके रेडी करेंगे। इस तरह से इसका डो जो रोटी से थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए, क्योंकि अगर आटा अगर हम टाइट लगाएंगे, कड़ा लगाएंगे और उसमें स्टफिंग अगर फील करेंगे तो कचौड़ी फट जाएगा और हमारा सॉफ्ट ये निकल जाएगा। इस तरह से हमें लगा करके पहले पंद्रह मिनट के लिए इसे आटा को साइड में रख देते हैं, तब तक आटा थोड़ा सेट हो जाएगा और स्टफिंग बना करके रेडी करते हैं। हमने एक मिक्सिंग बाउल में मसाला को डाल दिया है। अब डाल दिया है कसूरी मेथी, कस-, डाल करके इसे दरदरा पहले सूखा ही मिक्सी में पीस लेते हैं। देखिए इस तरह से दरदरा हमने पीस लिया है। अब इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देते हैं और एक छोटा चम्मच नमक। ध्यान रहे नमक हमने आटा लगाने में भी डाला था। और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च डाल करके अब एक थोड़ा सा साबुत कसूरी मेथी भी डाल देते हैं और ऑयल डाल करके इसका एक पेस्ट बना करके रेडी करेंगे। इसी को हम कचौड़ी के अंदर फील करेंगे। चलिए देखिए आटा भी इस तरह से हमें हो गया है हमारा आटा भी पंद्रह मिनट हो चुका है। इसे हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेकर के अच्छी तरह से मसल मसल करके सॉफ्ट कर लेते हैं थोड़ा और, जिससे हमारा कचौड़ी एकदम करारा खास्ता बने। देखिए इस तरह से हमारा आटा भी रेडी है। पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है, कढ़ाई भी गर्म हो चुका है। इसमें हमने डाल दिया है राइस ब्रांड ऑयल। हमने राइस ब्रांड ऑयल का यूज़ किया, आप जो कुकिंग ऑयल खाते हो उसका यूज़ करें। ये मोदी केयर का राइस ब्रांड ऑयल है। राइस ब्रांड ऑयल में कचौड़ी फ्राई करने से कचौड़ी बनने के बाद चिपचिपा नहीं रहता है, सूखा रहता है, ड्राई रहता है। हमने इस तरह से नींबू का आकार का लोई लिया है और इसमें अब स्टफिंग फिल कर इस तरह से हाथों से घुमा घुमा करके थोड़ा सा जगह बनाएंगे और इसमें एक छोटा चम्मच स्टफिंग डाल करके इसे इस तरह से हाथों की सहायता से इसे बंद कर देना है। देखिए इस तरह से, और इस तरह से हम चारों कचौड़ी को भर लेते हैं। एक और बना करके देखते हैं। देखिए इस तरह से हमें थोड़ा सा डालना है और इसे इस तरह से पैक कर देना है। हमने कचौड़ी को में स्टफिंग फिल कर लिया है। अब सभी कचौड़ी को बेल करके रेडी करते हैं। बेलने के लिए हमने थोड़ा सा ड्राई आटा में इसे लपेट लिया है इस तरह से, जिससे हमारा कचौड़ी थोड़ा अच्छा से बेला जाए। देखिए इस तरह से सभी कचौड़ी को बेल लेंगे और चलिए अब इसे फ्राई करते हैं। ऑयल भी अच्छी तरह से हीट हो चुका है। अब फ्लेम को हम कर देंगे लो, मीडियम टू लो, एकदम लो फ्लेम पर फ्राई करना है पलट पलट करके। अगर हाई फ्लेम पर हम कचौड़ी फ्राई करेंगे तो हमारा कचौड़ी ऊपर से तो लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा ही रहेगा, एक क्रिस्पी भी नहीं बनेगा। देखिए इस तरह से हमें कचौड़ी को पलट पलट करके फ्राई कर लेना है। इस कचौड़ी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करें, ये खाने में बहुत टेस्टी होता है। इसे आप आलू की सब्ज़ी के संग भी खा सकते हैं, हरी चटनी, सॉस, किसी भी चीज़ के संग खाइए, अचार के संग खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। देखिए हमने तोड़ के दिखा दिया है, ये कितने अच्छा से अंदर स्टफिंग फील हुआ है। हमारा मस, मेथी Masala Kachori रेडी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी।